बच्चों मैं आपको एक कहाने सुनाने जा रहे हूँ जिसका शीर्षक है पुकड चुवा किसी गाउं में एक चुवो का परिवार रहता था जिन में से एक चुवे का नाम था कुकू और कुकू को बहुत दखाने का शौक था वो दिंबर खाता और सोता रहता था और सब लोग उसे समझाते थे कि थोड़ा कम खाया करो पर कुकू को समझ में नहीं आता था और एक दिन उसके अगली सुवे उसके दोस्त का जनम दिन था और उसका दोस्त उसे नोलता देने आया कि अगली तुम कर मेरा जनम दिन है तुम मेरे जनम दिन में जरूर आना और अगले देन कुकू पार्टी पर पहुझता है, वहाँ पर भी वो अपनी भूप पर काबू नहीं कर पाता है, सब के आने से पहले लगबर पूरा केक खा गया, और सब चुए उसे कहते हैं, तुमने हमारे लिए कुछ नहीं छोड़ा, और कहते हैं कि तुम तो भुकड हो, कुकू उदास होकर अपने घर को वापस निकल जाता है, पर उन सब के ऐसा होने से तब भी कुकू पर कोई असर नहीं करता है, और एक दिन उसका दूसरा दोस्त बुलाने आया, कि खेतों में फसल बहुत अच्छी हो रही है, चलो, खाने चलते हैं, और दोनों दोस्त जल्दी से खाने लगें, सब सारे चुड़े, और उतने में ही पिंटु चूहा कहता है, अरे जल्दी खाना, हमें जाना भी है, और कुकू कहता है, कि एक बार फेट भद कर खाने दे, और फिर एक बार लंबी से दकार लेने दे, फिर चल और उतने में ही बिल्ली आ गई और फिर सभी चुहों में भागदोर मच गई और कुकू बहुत धीरे धीरे चल रहा था क्योंकि इतना खाने की वज़े से उसका पेट एकदम भारी हो गया था और वो चल भी नहीं पा रहा था इतने में ही कुकू का पैर अटक गया और बिल्ल कि धीरे धीरे उसके पास आने लगी और उतने में ही कुकू का पैर निकल गया कुकू जैसे तैसे लंगणा लंगणा के भागने लगा और उतनी में ही उसका घर आ गया और फिर कुकू धीरे धीरे चलने लगा जैसे ही वो घर के अंदर उसने लगा तुरंत उसका उसकी गर उसका पेथ इतना मोटा हो गया था कि वो घर के अंदर भी नहीं कुस पारा था सभी चुहे उसे अंदर से खीतने लगे और बाहर से बिली उसकी पूच खीत रही थी कुकु चिलाने लगा पर बिली ने उसकी पूच नहीं छोड़ी आखिर में उसकी पूच ही तूट गई और बिली धराम से पीछे गिर गई सभी चुहों ने जैसे जैसे चुहे को कुकु को अंदर खीच लिया बच्चों हमें इससे ये शिक्षा मिलती है कि हमें हर चीज की अती हमेशा नुक्षान दाया की होती है दोस्तों आपको मेरी कविता कैसे लगी कमेंट बॉक्स में बताएए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना ना भूलियो जाज़ाएगा